नमस्ते, आप LucknowWale देख रहे हैं। लखनऊ विश्वविद्यालय में एडमिशन की प्रक्रिया लगभग लगभग शुरू होने वाली है। अब हमारा entrance exam भी लेगा Lucknow University. और आपको पहले ही बता दूं कि अगर आप cuet का फॉर्म भर चुके हैं और ये सोच रहे हैं कि लखनऊ विश्वविद्यालय का फॉर्म नहीं भरेंगे, उसी से हमारा लखनऊ विश्वविद्यालय में भी दाखिला हो जाएगा, तो आप शायद गलत है। आपको लखनऊ विश्वविद्यालय का एक सेपरेट फॉर्म भरना पड़ेगा जिसमें लखनऊ विश्वविद्यालय का सिर्फ एडमिशन होता है। लखनऊ विश्वविद्यालय चूँकि स्टेट यूनिवर्सिटी है, इसलिए इसका cuet से कोई लेना देना नहीं है। Lucknow University अपना इंडिपेंडेंट entrance exam लेती है और आपको एडमिशन देती है। अब बात करें कि अलग-अलग कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए अलग-अलग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे लखनऊ विश्वविद्यालय से अगर आप bcom करना चाहते हैं, स्पेशली हम बात करें क्लास ट्वेल्थ के कॉमर्स से जो लड़के रहते हैं, जो छात्र रहते हैं, वो ज़्यादातर प्रीफर करते हैं bcom करना। तो bcom में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो कैसे क्लियर कर सकते हैं, आज हम इसी मुद्दे पर बात करेंगे। हमारे साथ वो छात्र हैं जो बहुत अच्छा रैंक ला करके लखनऊ विश्वविद्यालय में अपना दाखिला लिए हैं और आज हम आपको उनसे टिप्स दिलवाएंगे, कुछ ट्रिक्स दिलवाएंगे और हर चीज़ बताएंगे कि लेवल क्या होता है क्वेश्चन का, क्लास इलेवन ट्वेल्थ का क्या रोल होता है, कैसा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितना क्वेश्चन आप सही करेंगे तो आपका एडमिशन हो जाएगा। तमाम मुद्दों पर बात करेंगे। सब-, सबसे पहले आपका इनसे इंट्रोडक्शन कराते हैं, आइए एक एक करके। आप अपने बारे में पहले बताइए, हमारे जो नए छात्र एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए, अपने जूनियर्स को बताइए।
जी नमस्कार, मेरा नाम हर्षित गुप्ता है और मैंने इसी साल लखनऊ विश्वविद्यालय का एंट्रेंस क्लियर करके टॉप हंड्रेड में रैंक लाके यहाँ पे bcom के में दाखिला लिया है।
अच्छा अच्छा, चलिए आप अपने बारे में बताइए।
मेरा नाम आकाश प्रताप सिंह है, मैं bcom फर्स्ट सेमेस्टर का छात्र हूँ। मेरा रैंक था टॉप हंड्रेड के अंदर।
जी आप।
मेरा नाम अतुल कुमार सिंह है, मैं bcom का छात्र हूँ, एनईपी का, और मेरा रैंक टॉप हंड्रेड था।
ये देख सकते हैं, ये सभी छात्र जो हैं बहुत अच्छे रैंक लाए हैं। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि आपका भी टॉप हंड्रेड में रहेगा तो ही एडमिशन मिलेगा, आपका रैंक काफ़ी ज़्यादा भी रहता है तो एडमिशन मिलती है, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन हमारा मकसद ये था टॉप रैंक होल्डर्स को लेने का, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी चीज़ें बताई जा सके। अब जो छात्र जैसे तैसे एडमिशन पा लिया है उसको अब हम अगर उसका इंट्रोडक्शन लेंगे तो वो तो यही कह देगा कि नॉर्मली कुछ भी कर दीजिए आपका हो जाएगा। तो इसलिए हमने अच्छे छात्रों का इंट्रोडक्शन लेना अच्छा समझा। जी, अब सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ का क्या रोल रहता है Lucknow University के entrance exam में।
जी, जैसा कि मेरा एक्सपीरियंस रहा है एंट्रेंस देने का, मेरा ये मानना है कि जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ है वो बहुत ही फाउंडेशन है यहाँ के एंट्रेंस का। अगर किसी भी स्टूडेंट का क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ बढ़िया से तैयार है तो उसके लिए लखनऊ का एंट्रेंस निकालना बहुत ही नॉर्मल चीज़ है।
आप ये बताइए क्लास इलेवन ट्वेल्थ का परसेंटेज क्या होता है, मतलब कितना परसेंट लगभग लगभग entrance exam में आता है इलेवन ट्वेल्थ से?
इलेवन ट्वेल्थ से लगभग फोर्टी परसेंट आता है। उसके बाद आप बेसिक कंप्यूटर, बेसिक मैथ्स वगैरह कर सकते हैं, इसका भी थर्टी थर्टी रेशियो रहता है लगभग।
अच्छा अच्छा, ये बताइए कि कितना ज़रूरी है क्लास इलेवन ट्वेल्थ का बेस मजबूत करना entrance exam के लिए आपके हिसाब से?
इलेवेंथ का माइक्रो इकोनॉमिक्स का बेस अपना मजबूत करना है और ट्वेल्थ का बिजनेस का और अकाउंट्स का, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन जो आते हैं अकाउंट्स और बिजनेस के वो ट्वेल्थ क्लास से आते हैं। बाकी कंप्यूटर अपना बेसिक करना है और मैथ बेसिक रहेगा।
अच्छा अच्छा, उन्होंने क्लास इलेवन ट्वेल्थ का बताया कि वो एक बहुत ज़रूरी है। अगर आपका क्लास इलेवन ट्वेल्थ बहुत कमज़ोर है तो बहुत घबराना भी नहीं है, लेकिन हाँ इलेवन ट्वेल्थ का बहुत अहम रोल होने वाला है आपके entrance exam को क्लियर करने के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले ये लोग ये आप लोग बताइए कि कोई बुक आप प्रेफर करना चाहेंगे कि जिस बुक से पढ़े वो लोग entrance exam क्लियर कर ले?
अगर बुक की बात की जाए तो ऐसा कोई स्पेशली बुक तो नहीं है मार्केट में एलयू के लिए, लेकिन अगर कोई बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है cuet का तो उसके जो बुक्स हैं वो पूरी तरह से इसमें काम आ सकते हैं। और बात करें उसके अलावा तो ऑनलाइन कंटेंट जैसे कि LU update का जो चैनल हो गया, उसके ऐप्स हो गए, वहाँ से कंटेंट ले सकते हैं।
आपको क्या लगता है?
किसी इलेवन ट्वेल्थ के इलेवेंथ ट्वेल्थ का जो बुक था वही पढ़ सकता है, कोई स्पेशल बुक की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन मटेरियल देख सकता है कंप्यूटर बेसिक वगैरह के लिए बस।
आपको?
मेरे हिसाब से LU update का कंटेंट बढ़िया है और ऑनलाइन बुक मतलब मिल जाती है B H U B com की पी डी एफ, उससे कर सकते हैं। इलेवेंथ ट्वेल्थ का अपना मजबूत रखें।
तो देख सकते हैं इन्होंने अपना अपना राय दिया। देखिए Lucknow University का entrance exam के लिए कोई स्पेसिफिक बुक नहीं आती है, लेकिन जो पिछले साल मतलब लगातार हर साल क्वेश्चन आते हैं जो उस क्वेश्चंस के आधार पर LU update लखनऊ विश्वविद्यालय के एक बड़े भैया का चैनल है, वो बच्चों को गाइड करते हैं शुरू से लेकर अंत तक, जैसे कि entrance exam क्लियर कराने से लेकर उनको सेमेस्टर एग्जाम में पास कराने तक का हर चीज़ गाइड करते हैं। तो आप LU update चैनल को भी प्रेफर कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा, शायद से नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा जिसमें ए टू जेड हर चीज़ हर मटेरियल मिलेगा, जिससे आप entrance exam क्लियर कर सकते हैं। अब बात करते हैं आगे, पहले ये बताइए कि क्या लेवल होता है लखनऊ विश्वविद्यालय का entrance exam का आपके हिसाब से, मतलब आप उस लेवल से मत बताइए चूँकि आपका तो रैंक अच्छा था तो आप ये मत सोच करके बता दीजिएगा कि बहुत ईजी होता है। आप एकदम बेसिक्स ऐसे normal as a average average student के रूप में बताइए कि क्या लेवल होता है लखनऊ विश्वविद्यालय का entrance exam का।
लखनऊ विश्वविद्यालय के जहाँ तक एंट्रेंस की अगर बात की जाए तो एग्ज़ाम का लेवल ना ही बहुत ईजी होता है और ना ही बहुत टफ होता है। इसका जो लेवल है बहुत ही मॉडरेट लेवल का एंट्रेंस आता है, जिसको अगर ठीक ठाक अगर कायदे का प्रिपरेशन है तो आराम से क्लियर किया जा सकता है।
अच्छा अच्छा, आप ये हमें समझाइए कि क्या जो बच्चा 80 प्लस या 85 प्लस परसेंटेज क्लास ट्वेल्थ में लाता है, क्या वही entrance exam क्लियर कर पाएगा, या फिर जो 60 एबव परसेंटेज भी लाते हैं वो भी आराम से अगर मेहनत करते हैं तो ला क्लियर कर सकते हैं?
ऐसा कुछ नहीं है कि जो एट्टी फाइव परसेंट प्लस लाएगा, नाइन्टी फाइव परसेंट प्लस लाएगा उसी का हो पाएगा। नॉर्मली कोई फिफ्टी परसेंट प्लस भी है, बढ़िया से इंटरेस्ट का तैयारी कर ले, आराम से हो जाएगा। कोई बहुत टफ पेपर नहीं आता Lucknow University का इंटरेस्ट।
जी आप बताइए।
मेरे हिसाब से अगर प्रिपरेशन सही से किया है आपने एग्जाम्स के बाद में तो हो सकता है।
मतलब क्या एक मन में रहता है कि मेरा तो यार ट्वेल्थ ख़राब गया है या इलेवेंथ में ही मेरा उतने अच्छे से मैं नहीं पढ़ा हूँ, ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा हूँ, तो क्या ऐसा कुछ है कि इलेवेंथ ट्वेल्थ जिसकी अच्छे से नहीं हुई है या फिर परसेंटेज अच्छी नहीं है या आई है उसको entrance exam में ज़्यादा दिक्कत होने वाली है?
नहीं, थोड़ा प्रॉब्लम होगा, लेकिन अगर आपने प्रिपरेशन किया है तो हो जाएगा, बहुत आसानी से हो जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम का लेवल मॉडरेट रहता है।
अच्छा अच्छा। जी जी। देखिए लखनऊ विश्वविद्यालय का मेरा भी ये एक्सपीरियंस रहा है कि जो भी entrance exam होते हैं उसका लेवल मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा टफ होते हैं या बहुत ज़्यादा आसान है, तो है जो ये भाई बात बताए। देखिए उसका लेवल ऐसे होता है कि आपको लगभग लगभग सिक्सटी क्वेश्चंस नॉर्मल एकदम एवरेज मिलेंगे, ट्वेंटी क्वेश्चंस बहुत ईजी मिलते हैं और ट्वेंटी क्वेश्चन बहुत टफ मिलते हैं। तो वैसे करके एक तरीके से आपको entrance exam clear करना काफ़ी हद तक अच्छा रहता है। अच्छा ये बताइए कि entrance exam clear करने के लिए कितना आपके हिसाब से एक स्टूडेंट को क्वेश्चन सही करना चाहिए? चूँकि सौ क्वेश्चंस होते हैं, सौ क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन उसको सही करना चाहिए?
अगर आपको सीट कंफर्म चाहिए, यानी ये चाहिए कि मुझे श्योरिटी रहे कि मेरा जो एडमिशन है वो हो जाएगा,
मतलब आप एक ऐसे बताइएगा कि कोई भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो, खास करके अनरिजर्व कैटेगरी को आप मान करके बताइए कि कितना नंबर लाना चाहिए उसे।
किसी भी कैटेगरी। अगर बात करें किसी भी कैटेगरी का अगर स्टूडेंट हो तो अगर वो हंड्रेड में से sixty sixty five question accurate कर लेता है, यानी सही कर लेता है, तो उसका लगभग लगभग एकदम कंफर्म है कि Lucknow University में उसको एडमिशन मिल जाएगा।
आपको क्या लगता है?
मेरा भी यही मानना है कि सिक्सटी परसेंट अगर क्वेश्चन किसी ने अटेम्प्ट किया है, मतलब सही किया है, तो उसका लगभग हो जाएगा, लेकिन फिफ्टी फाइव परसेंट पे भी हो सकता है, बाई लक हो सकता।
अच्छा जी
अगर जनरल कैटेगरी की बात करें तो सिक्सटी से सिक्सटी फाइव क्वेश्चन अगर सही है तो आपका हो जाएगा, और अगर आप मतलब जनरल कैटेगरी के अलावा बात करें तो फिफ्टी से फिफ्टी फाइव में हो जाता है यहाँ पे।
जी जी। देखिए ज़ाहिर सी बात है रिजर्वेशन के वजह से अलग अलग का कैटेगरी के स्टूडेंट का अलग अलग रैंक पर होता है एडमिशन। लेकिन अगर आप किसी भी कैटेगरी से हैं और अपना सीट कंफर्म करना चाहते हैं, मतलब आप अनरिजर्व से भी हैं, तो सिक्सटी फाइव सिक्सटी क्वेश्चन करते हैं तो चांसेज आपकी काफ़ी हद तक रहती है कि एडमिशन मिल जाएगा। वही बात करें अगर आप S C S T category से हैं तो थोड़ा बहुत कम रहेगा, तो जाहिर सी बात है हो जाएगी। वही ओ बी सी से हैं तो एस सी एस टी से ज़्यादा और अनरिजर्व से थोड़ा सा कम रहेगा तो हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि ये बताइए आप हमें कि सब्जेक्ट्स कौन-कौन से इंपॉर्टेंट होते हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आते हैं BCom entrance exam clear करने के लिए।
BCom एंट्रेंस की बात की जाए तो इसमें accounts, business studies, economics, basic maths and basic computer, ये इसका कोर सिलेबस रहता है।
अच्छा अच्छा, आप बताइए।
यही accounts, business studies, economics, basic computer और up to tenth basic maths, बस।
अच्छा अच्छा, आप हमें ये समझाइए कि कौन सा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है या कौन सा सबसे कम इम्पोर्टेंट होता है या फिर सारे एक इक्वल होते हैं, ये हमें समझाइए।
बिजनेस और इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, अकाउंट्स के थोड़े कम होते हैं उसके हिसाब से, और मैथ बेसिक रहता है टेंथ क्लास का, और कंप्यूटर के आते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन।
अच्छा अच्छा, तो देख सकते हैं इन्होंने सारे सब्जेक्ट का नाम भी बताया कि ये सारे सब्जेक्ट्स आते हैं और इन सब सारे सब्जेक्ट का एक आपको पहले ही बता दें कि कोई क्वेश्चन फिक्स नहीं होते हैं कि इतने ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इतने ही वो आएंगे, जैसे कंप्यूटर से इतने क्वेश्चन आएंगे, अकाउंट से इतने आएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। सारे क्वेश्चन से अपने हिसाब से आते हैं और किसी से थोड़ा बहुत ज़्यादा भी एक दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, किसी से एक दो कम भी पूछ लिए जाते हैं। अब हम सीट की बात कर लेते हैं, कितनी सीटें होती हैं, तो आप हमें एक एक करके पहले बताइए कितनी सीटें होती हैं।
bcom रेगुलर में 480 सीट्स होती हैं और बात करें सेल्फ फाइनेंस की तो उसमें 240 सीट्स होती हैं।
अच्छा अच्छा। और अगर bcom ऑनर्स आप करना चाहते हैं तो उसके लिए एक अलग से सीटें होती है, 180 सीट उसकी अलग होती है। तो आपने हमें बता दिया कि इतने सीट्स हैं लख-, Lucknow University के bcom में। ये पहले हमें बताइए कि आपने दो चीज़ हमको बताया, एक तो bcom बताया रेगुलर और एक bcom सेल्फ फाइनेंस। तो bcom और रेगुलर और bcom सेल्फ फाइनेंस में डिफरेंस क्या होता है, ये हमारे जो न्यू स्टूडेंट्स एडमिशन लेने वाले हैं उनको मैक्सिमम को ये नहीं पता होता है, तो ये हमें डिफरेंस बताइए।
bcom रेगुलर और सेल्फ फाइनेंस में बेसिक डिफरेंस फ़ीस का होता है। अगर कोई बच्चा बढ़िया रैंक ला के रेगुलर में एडमिशन लेता है तो उसकी फ़ीस जो है कम होती है, अप्रॉक्स फोर थाउजेंड पर सेमेस्टर। और अगर वही उसका रैंक नहीं आता है, उसको सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन मिलता है तो उसका जो फ़ीस स्ट्रक्चर है वो थोड़ा हाई होता है, अप्रॉक्स फिफ्टीन या सिक्सटीन थाउजेंड पर सेमेस्टर होता है। और पढ़ाई लगभग लगभग सबकी सिलेबस एग्ज़ाम वगैरह सब सेम होती हैं, क्लासेस में टाइमिंग में डिफरेंस होता है।
अच्छा अच्छा। ये बताइए कि क्या सेल्फ फाइनेंस का अ, अलग से पढ़ाई होने का मतलब है कि उसके लिए अलग से कोई प्रक्रिया होती है क्या, कि उसके लिए अलग से फॉर्म भरना या कुछ ऐसा करना?
नहीं, अलग से कोई ये फॉर्म भरना नहीं होता है, बस यही है आपका रैंक अच्छा नहीं आया तो आपको सेल्फ फाइनेंस लेना पड़ेगा। अगर आपका रैंक अच्छा है तो आप रेगुलर ले लेंगे, आपका कम फीस में काम चल जाएगा।
जी जी। सेल्फ फाइनेंस के लिए क्या करना पड़ता है, कि आपको कुछ अलग से करना पड़ता है या फिर रेगुलर में जिन छात्रों को नहीं होता है उन्हीं को दिया जाता है, या उसके लिए कोई एप्लीकेशन वगैरह कि हमें सेल्फ फाइनेंस दे दीजिए, या फिर उसके लिए कोई डोनेशन दिया जाता है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। जिनका मतलब रेगुलर में नहीं हो पाता है तो सेल्फ फाइनेंस में उसका किया जाता है, कोई अलग एग्जाम या फॉर्म नहीं भरना पड़ता है।
ठीक, मतलब वही फॉर्म।
हाँ, वही फॉर्म।
देख सकते हैं, अगर आप Lucknow University में एक बार फॉर्म भर दिए, अगर आपका entrance EXAM में अच्छा रैंक है तो आपको रेगुलर मिल जाएगी, जाहिर सी बात है। लेकिन हर किसी को रेगुलर दे पाना संभव ही नहीं है, किसी भी हाल में संभव नहीं है। तो जिसका रेगुलर में एडमिशन नहीं हो पाता है उसके बाद सेल्फ फाइनेंस अलॉट किया जाता है। और आपको पहले ही बता दूं, इसके लिए कोई अलग से प्रक्रिया नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि आप सेल्फ फाइनेंस लेना चाहते हैं तो कुछ अलग से इसके लिए फॉर्म भरना पड़ता है। बहुत सारे लड़के बहुत सारे डाउट पूछने लगते हैं कि भैया सेल्फ फाइनेंस लेना है, मुझे कोई डोनेशन देकर होता है क्या? तो ये Lucknow University में कोई ऐसा रूल नहीं है डोनेशन। अब सब कुछ बात हो गई, अब हम कंपटीशन की बात कर लेते हैं। कितनी लेवल ऑफ कंपटीशन होती है, कितने फॉर्म आते हैं, कितने बच्चे स्टूडेंट पार्टिसिपेट करते हैं entrance EXAM में, क्योंकि सीट तो फिक्स है लेकिन फॉर्म तो अनलिमिटेड आ सकते हैं, कितने भी आ सकते हैं। तो ये बताइए कि एवरेज हमारे बताइए स्टूडेंट्स को कि कितने आते हैं Lucknow University के bcom में फॉर्म।
अगर फॉर्म्स की बात की जाए तो पर ईयर bcom रेगुलर में टेन थाउजेंड फॉर्म्स के अप्रॉक्स में भरी जाती हैं, जिसमें से फाइव थाउजेंड स्टूडेंट जो हैं एंट्रेंस देने आते हैं और बाकी सीट्स के और रैंक के हिसाब से उनको एलोकेशन दिया जाता है।
तो देख सकते हैं। तो ये आप हमें बताइए कि जब इतने बच्चे भरेंगे फॉर्म और आपके पास सीट फिक्स है, लगभग 420 सीटें हैं ना रेगुलर में और 240 सीटें सेल्फ फाइनेंस में, तो ये तो कंपटीशन, लेवल ऑफ कंपटीशन बहुत हाई हो जाएगा। तो ये कैसे Lucknow University में सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव नंबर लाने वाला, नंबर नहीं माफ़ कीजिएगा, क्वेश्चन सही करने वाला लड़का एडमिशन पा पाएगा?
देखिए, जितने लोग भरते हैं उसमें से सबका एडमिशन होता नहीं है। कुछ cuet के थ्रू अलग चले जाते हैं, कुछ ऐसे ही फॉर्म भर देते हैं, एग्जाम तक नहीं देते हैं। तो उतना टफ कंपटीशन नहीं होता है, मतलब आराम से सिक्सटी सिक्सटी फाइव पे हो जाएगा। मतलब
अच्छा, अच्छा। अब तो ये सब तो बातें हो गई पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड ज़्यादातर बातें हुई। अब हम चाहते हैं कि आप लोग कुछ ऐसा टिप्स दीजिए अपने जूनियर्स को, कुछ ट्रिक्स दीजिए जो पढ़ाई से हट करके हो, जो वो फॉलो करे तो शायद उनकी कुछ हेल्प हो सके entrance exam क्लियर करने में।
बात करें अगर एंट्रेंस देने के दौरान जो टाइमिंग होती है उसमें कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जिनका ध्यान देना होगा। जैसा कि एलयू का जो एंट्रेंस होता है उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो स्टूडेंट ये कोशिश करें कि पूरा हंड्रेड क्वेश्चंस अटेम्प्ट करें और इस चीज़ का ध्यान रखें।
बिल्कुल, आप कुछ देना चाहें जो अपने जूनियर्स को?
मैं यही देना चाहूँगा कि entrance exam हॉल में टाइम पे पहुँचें, उस टाइम से पहले ही पहुँच जाएँ और इस मतलब पहुँच जाएँ, घबराएँ नहीं वहाँ पे, बस यही कहना है।
आप कुछ?
मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो ओ एम आर सीट हमें मिलती है एग्ज़ाम टाइम पे, उसको अच्छे से फिल करें, कि अगर आपसे उसमें कोई गलती हो जाती है तो आपको बाद में मतलब बहुत टेंशन होती है कि आपसे गलती हुई, आपका एडमिशन होगा या नहीं होगा।
हाँ, ये चीज़ देखिए, तीनों लोगों ने एक एक चीज़ आपको टिप्स बता दिया कि पहले तो सबसे इम्पोर्टेंट इनकी बात सुन लीजिए कि आपको entrance exam में माइनस मार्किंग नहीं होती है, और जब माइनस मार्किंग नहीं होती है तो अगर आप छोड़ते हैं तो इसमें मुझे कहते हुए कोई कुरेज नहीं है कि आपको मूर्ख मान लिया जाएगा कि आप भाई जब माइनस मार्किंग है ही नहीं तो क्यों क्वेश्चन छोड़ना। आपको नहीं भी आ रहा है तो कम से कम चार में से एक को, को तो टिक कर ही दीजिए, 25% तो पॉसिबिलिटी होगी सही होने की। तो ऐसे करके अगर आपके चार क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे हैं और चार में से चारों को आपने एक तरीके से तुक्का लगा दिया तो आपके एक क्वेश्चन सही होने के तो पूरे चांसेज है। अब दूसरी चीज़ बात कर ले कि आप टाइम से पहुँचे, टाइम से नहीं पहुँचेंगे, लेट हो जाएंगे अगर आप, तो पहली चीज़ कि अगर आपको एंट्री मिल ही जाती है और आप लेट जाते हैं तो आपका ही टाइम वेस्ट होता है। दूसरा चीज़ ये आप होपलेस हो जाएंगे। तीसरा चीज़ इन्होंने बताया कि आप सही से ओ एम आर भरिए। ओ एम आर बहुत सारे लोग क्या होता है कि जब नाम भरते हैं उसमें उसको गलत कर देंगे और फिर गलत तो कर दिए, फिर आगे जब वो करेंगे क्वेश्चन तो उनके मन में हमेशा आएगा कि अरे यार ये गलत हो गया है, मेरा entrance exam में मेरा ये कॉपी चेक होगी कि नहीं होगी, क्या मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो जब तक वो रिजल्ट नहीं आया था तब तक मन में एक डाउट हमेशा संशय बना रहता है। तो ये सब चीज़ों से बचे। आपको क्या करना है, रिलैक्स होकर के entrance exam देने जाना है, समय से पहले जाना है और पहले पता कर लेना है आपको अच्छे से कि कहाँ मेरा सेंटर पड़ा है। लखनऊ में ही सेंटर उसका रहता है, कहीं दूसरे सिटी में उसका सेंटर नहीं जाता है, आपको लखनऊ में ही कहीं ना कहीं सेंटर जाएगा और आपको सौ में सौ क्वेश्चन करने हैं, आपको सही से फिल करना है। ये सब इन्होंने कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको दिए जो कि आप फॉलो कर सकते हैं। बाकी आप, तो आप हमें ये बताइए कि Lucknow University ही क्यों, क्यों Lucknow University में एडमिशन लेना चाहिए, क्या फ़ायदा है Lucknow University में एडमिशन लेने का?
Lucknow University में सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आपको Lucknow University में पढ़ने का मौका मिल रहा है। ये जो यूनिवर्सिटी है बहुत लोगों का ड्रीम होता है और यहाँ पे पढ़ना एक सम्मान की बात है, क्योंकि यहाँ पे जो एक्सपोज़र और आपको जो चीज़ें फैसिलिटीज़ मिलती हैं वो बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं और यहाँ पे पढ़ना एक बहुत सम्मान की बात है।
आपके हिसाब से क्या फ़ायदे हैं लखनऊ विश्वविद्यालय में दाखिला लेने का, लखनऊ विश्वविद्यालय में पढ़ाई करने का?
मेरे हिसाब से ये फ़ायदा है कि मतलब बढ़िया हॉस्टल की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, कई सारे Lucknow University कई सारे हॉस्टल प्रोवाइड करता है, जिससे कि स्टूडेंट बजट में कर सकते हैं। वही वो अगर वो रूम वगैरह रेंट पे लेंगे, खुद खाना वगैरह बनाएंगे, महंगा पड़ेगा, प्लस टाइम भी नहीं बचेगा। तो हॉस्टल की फैसिलिटी सबसे बढ़िया फैसिलिटी है।
आप बताइए, आपको क्या लगता है क्यों क्यों लखनऊ विश्वविद्यालय में किसी भी स्टूडेंट को कोशिश करना चाहिए कि उसे एडमिशन मिल जाए?
मेरे हिसाब से लखनऊ विश्वविद्यालय में हमें बहुत सी सुविधा मिलती हैं, जैसे कि टैगोर लाइब्रेरी, साइबर लाइब्रेरी, जहाँ पे हमें वाईफाई की सुविधा मिलती है, हम वहाँ बैठ के अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। टैगोर लाइब्रेरी बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, यहाँ कई प्रकार की बुकें मिलती हैं जो कि हमारा डेवलपमेंट में बहुत मदद करती हैं।
बिल्कुल, तो देख सकते हैं अगर आप Lucknow University के मेन कैंपस में एडमिशन लेते हैं तो आपको अनेकों फ़ायदे मिल सकते हैं। जैसा कि हमारे सभी छोटे भाइयों ने बताया अलग-अलग फ़ायदे, जैसे कि इन्होंने बताया कि आपको Lucknow University का एक तो फ़ीस ही इतना कम है, आप कॉलेज में जाएंगे तो Lucknow University से कई गुना ज़्यादा फ़ीस चार्ज करेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिलती है। हॉस्टल के लिए पहले ही आपको बता दूं कि हॉस्टल सबको नहीं मिलती है, जो कि अच्छे रैंक लाते हैं। जैसे कि इनका सभी का आपने पता जान ही लिया कि इनका अच्छा रैंक था, तो इनका अच्छा रैंक था तो इनको आसानी से मिल गया हॉस्टल। तो आपको एक अच्छा रैंक लाना पड़ेगा और आपको आसानी से फिर हॉस्टल भी मिल जाएगा, ये फ़ायदे हैं। दूसरा चीज़ इन्होंने बताया कि एक रेपुटेटेड होता है, आप जब कभी किसी से कहेंगे कि मैं Lucknow University में पढ़ता हूँ, वही आपके सामने वाला, आपके बगल वाला जब आपका दोस्त कहेगा कि मैं फ़लाना कॉलेज में पढ़ता हूँ, तो जाहिर सी बात है आपके लिए एक लोगों के मन में रिस्पेक्ट बढ़ जाती है जब आप कहते हैं कि यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी नाम सुनते ही वो भी Lucknow University जिसको नैक ए डबल प्लस ग्रेडिंग मिला है हाल ही में, तो ये बढ़ जाता है। तीसरा मेरे भाई ने बताया कि आपके पास साइबर लाइब्रेरी जैसी सुविधा मिल रही है, जहां पर आपको फ्री वाईफाई कंप्यूटर की सुविधा मिल रही है। आप सुबह से लेकर शाम तक वहां पढ़ाई कर सकते हैं या फिर जो भी चीज़ आप ऑनलाइन करना चाहते हैं वो चीज़ कर सकते हैं। आप कोई भी कोडिंग वगैरह कुछ भी मतलब आपको एक्स्ट्रा चीज़ें सीखनी है वो वाईफाई के मदद से अपने फ्री नेट के सुविधा से सीख सकते हैं। वही टैगोर लाइब्रेरी की भी उन्होंने बात की, जहाँ पर अलग अलग बुक्स मिलेंगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको बुक्स पढ़ने में रुचि होती है या फिर आपके सिलेबस की भी बुक्स अगर पढ़ने हैं तो वहाँ पर आप जा कर के आसानी से दिन भर पढ़ सकते हैं। तो ऐसे तमाम फ़ायदे हैं, जितनी फ़ायदे गिनवाई जाए कम है। आप Lucknow University में एक और चीज़ बता दूं, कई लोगों को ये चीज़ ये फ़ायदा नहीं नुकसान की तरह लगता है। जैसे कि आपका रुचि पॉलिटिक्स में है तो यहाँ पर पॉलिटिक्स के लिए भी बहुत सारे ऑप्शन है। अगर आपका रुचि किसी और फील्ड में है तो हर फील्ड के लिए, आपको पहले ही बता दूँ, लोगों को लगता है कि सिर्फ पॉलिटिक्स के लिए, हर फील्ड में जिस फील्ड में आपका इंटरेस्ट है उस फील्ड में आप जा सकते हैं, उस फील्ड की तरफ आप अग्रसर हो सकते हैं। तो इसलिए Lucknow University और ये हो या फिर university main campus main campus होता है। आपको अगर भविष्य में ईश्वर न करे अगर कोई दिक्कत आ जाती है, जैसे कि रिजल्ट को लेकर के या किसी भी चीज़ को लेकर के, अगर आप कॉलेज में पढ़ रहे हो तो आपको फिर यूनिवर्सिटी आना होता है, फिर यूनिवर्सिटी में आकर के उस चीज़ को सही कराना होता है। अगर आप यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो डायरेक्ट जाएंगे आप, अब, अब दो मिनट में काम करा लेंगे। तो ये सब तमाम फ़ायदे हैं जो Lucknow University में ही मिलेंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप सभी Lucknow University की जम कर के तैयारी करें, Lucknow University में एडमिशन लें। और आपको बहुत ज़्यादा, मेरे भाई ने अच्छे से हर चीज़ आपको अच्छे से बताया कि बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि इतना टफ होता है कि नहीं हो पाएगा। मैं फिर से कहूँगा कि LU update Lucknow Lucknow University का एक ऐसा चैनल है जो आपको हर तरीके से मदद करता है। तो LU update चैनल पर आप प्रीफर कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में LU अपडेट का लिंक भी दे दूंगा। बाकी आप LucknowWale देख रहे थे, LucknowWale चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है विकास सिंह, कैमरे के पीछे विवेक, सहयोगी साथी है सुमित सिंह चौहान।